हाई दिसि केुत टीशट प्रेन्टिंग का बिजनेश स्टार्ट करने, से पहले आपको यह चार बातों का खास दियान रखना है य旗ा को अगर आउग इस चार बातों का खास धियान रखोंगे जो आप चार बाते क्यार चीज तो आपको यह धियान रखना है कि भाईया आपको एक अच्छा टीशर्ट सप्लायर देखना है एक अच्छा टीशर्ट सप्लायर जो बड़ी-बड़ी मार्केट प्लेसे जैसे बेवकूप.com हो गया इन सबसे कंपीट कर सकें उसकी टीशर्ट देखो इस चीज की प्रॉब्लम तो मैं आपर सॉलू किये देता हूं अगर आपको एक अच्छी प्लेन टीशर्ट चाहिए तो आप हमसे गेट बैक कर सकते हो नीचे वाट्सप लिंक दिए हम लोग क्या करते हैं कॉटन यान बाई क करते हैं बड़ी मात्रा में और उसका फैब्रिक बनाते हैं फिर उसके बाद हम लोग प्रोड़क्ट बनाते हैं एक ही प्रोड़क्ट होता है हमारे पास 180 GSM का राउंड टीशर्ट जिससे एक यह एक ऐसा प्रोड़क्ट होता है जो कंपीट कर सकता है आप अगर बिजनस कर अगर यहां दीशाइन करना है थो लुदिफ घेंट कर लन नीचे वाटसप लिंक तीए है आपको । पची रहेगी couples buy करेंगे Amazon से और या फिर आपने चूज किया दीवाली के हिसाब का कुछ design family buy करेगी तो कुछ इस तरह से आपने डिजाइन चूज करी और उसका आपने डेट चूज कर लिया कि भाईया यह वाली डिजाइन में आज चूज कर रहा हूं जो दस दिन बाद Amazon पे में है इसके बाद जो तीसरी बात चीज़ आती है तो और तीसरी चीज की बात करें तो आता है यह क्रिंटीन संब्राइब के पर देख सेटब की कॉस्ट जानना चाहते हो तो नीचे वाटसएप लिंका दी है आप आप मेरा एक दूसरा वीडियो देखो, उसमें सारा मेने समझाया हुआ है, विनाइल का सेटप कॉस्ट कितना पड़ता है, आज मैं बात करूँगा केवल स्क्रीन प्रिंटिंग के, क्योंकि हमें भईया 5,000 के नीचे नीचे इंवेस्टमेंट करके, एक अच्छा रिटन लेन केवल स्क्रीन प्रिंटिंग से आपको कराना है, ज्यादा भटकी है मत, केवल स्क्रीन प्रिंटिंग से करवाई है, एक डिजाइन चूस करी, आपने 30-40 ती-शर्ट जो आपकी थी, समबें ये वाली डिजाइन करवा ली, और केवाल इस डिजाइन पर आपने फोकस किया, क केवाल स्क्रीन प्रिंटिंग जो इसकी कॉस्ट पड़ती 15-20 पड़ेगी पर टीशर्ट के गडिए तो लिटसे कि आपने 3-4,000 रुपया में आपने 30-40 टीशर्ट की व्यवस्ता कर ली हमसे और आपने कुछ एक-2,000 रुपया में प्रिंटिंग की व्यवस्ता कर ली तो आप यह मान कर चुलो करीब 5,000 के करीब आपके पास 40-45 टीशर्ट रेटी होगी आपके पास एक स्टॉक होगा एक ऐसी डिजाइन का जिसके ऊपर आपको बरोसा है एक ऐसी टीशर्ट जो कंपीट कर सकती से है ना उसका स्टॉक होगा आपके पास 35-40 टीशर्ट का 5000 के आसपास के करीब हो लिए आपके पास स्टॉक आ गया ठीक है अभी क्या करना है आपको चौथा पॉइंट जो रहेगा आपको इसे सेल करना है और सेल कहां पर होगा जो बेस्ट जगा है सेल करने की Amazon Flipkart जल्द आप सेलिंग पकड़ लोगे अपनी वेबसाइट से उतना जल्दी नहीं होगा जितना Amazon Flipkart से सेल पकड़ोगे Amazon में लेट से दस दिन बाद आपको सेल करना है Amazon पे आपने Amazon को Amazon पे अपनी टीशर्स लिस्ट कर दी लिस्ट करने से कवल काम नहीं होगा अगर आप लिस्ट कर दोगे तो बहुत से लोग लिस्ट कर रहे है टीशर्स यहां पर भी दिमाग का इंवेस्टमेंट चाहिए आपने लिस्ट करी टीशर्स लिस्ट करने के लिए बड़ा सिम्पल सा प्रोसेस होता है आप आप यूटीब पे कुछ वीडियो सर्च कर लो कैसे कैसे लिस्ट करते या फिर आप कस्टमर केर से बात कर लो Amazon के तो वो बड़ी आसानी से आपको समझा देंगे 10-15 में आप लिस्ट कर दोगे प्रोड़क्ट आपका Amazon पर या फिलिपकार्ट पर 15-20% का इनका मार्जिन होता है और वर्त है देने के लिए आपने 20% जो टोटल अमाउंट होता है 200 रुपया की आप टीशिट सेल कर रहे हैं तो 15-20% इनका होता है Amazon का आपने Amazon पर टीशिट लिस्ट करी लिस्ट करने के बाद आप उसमें अच्छे कीवर्ड यूस करिए मैंने क्या का दिमाग का इंवस्टमेंट इसमा होगा अच्छे कीवर्ड यूस करिए 14 फरवरी आ रही अभी देखो Amazon पर बहुत से लोग हैं तो आप क्या कर सकते हो अपनी टीशिट को प्रमोट कर सकते हो प्रमोट का ऑप्शन होता है वहां पर प्रमोट करते हैं आपकी टीशिट प्रमोट करी जाएंगी उसमें भी थोड़ा सा छोटा सा इन्वेस्टमेंट होता है आपने ने सर्च किया कपल टीशिट करके तो आपकी टीशिट वहां दिखेगी तो दो को यहां से क्या होगा आपने एक अच्छी टीशिट चूज करी है जो कंपीट कर सकते यह अधर मार्केट प्लेसे से आपने अच्छी डिजाइन चूज करी जिसके उपर आपको भरोसा है और मैं करें कने अवह सब्सक् Euro मियान चार थिसर किया है अपनी चार तीशिट में छी तरह से ओफ वर्जेख एक एक कहीं गर्बन ना हो जाए इसे फॉलो करिए और आपको डेपनेटिली कुछ नगोज आप सीखने वाले इन सब चीजों से डेपनेटिली कुछ नगोज सीखने वाले एक बड़ ट्राइब करिए और टी-शर्ट का जैसे मैंने फिर से बता देता हूं टी-शर्ट को अगर आपक दिन उसके बाद हमसे वाई करिए